शुरुआत करेंगे पैर्स पेरलंपिक की खबरों के साथ जहां पर पैर्स पेरलंपिक में शांदार प्रदशन करने वाले भारती खिलाडियों का स्वदेश वाक्सी पर जोरदार स्वागत किया जा रहा है आज सुबा भी भारती तल के कुछ सदस से भारत वापस लोटे दिल्ली हवाई अडे पर भारती खिलाडियों का गर्म जोशी से स्वागत किया गया इन दिनों दिल्ली का इंद्रा गांधी एयरपोर्ट धोल नगाडों के शोर से गुंजाएमान है मंगलवार को पेडरलमपिक में शान्दार प्रदशन की तस्वीर को सामने रखने के बाद मंगलवार को भारती पैरा एथलीटों का एक और दल स्वधेश लोटा जिसमें गोल्ड मेडलेस सुमित अंतिल भी रहे सुमित के अलावा तीरंदाज शीतल देवी भी सवदेश लोटी जहां वापसी पर इंका जोरदार स्वागत हुआ एथलीटों का स्वागत करने के लिए बड़ी संख्या में लोगों का होजूम दिखा जिसमें प्रशंसक से लेकर परिवार वाले सभी शामिल रहे एथलीटों ने खुद को मिले इस अपार प्रेम क्रिपती आभार विक्त किया अच्छा किया था हमने और नेक्स टाइम देखते हैं कि हम अपने देश के लिए गोल लेके आए बहुत मज़ा आ रहा है बहुत अची है कि देश के लिए मैडल जीत कर यहां पर आएं और इतना वाम वेलकम हो रहा है हमारे जो तीरंदाजी परवार है साई की तरफ से इंडिया नार्चरी यहां पर मेरे सारे कोचेज मेरी फैमिली सारी पहुंची हुई है तो बहुत मज़ा है पैरिस में भारती पैरा एतलीटों ने परचम लहरा दिया है भरोसे की नीव पर जिस तरह से पदक बरसे हैं वो निशित रूप से देश में पैरा खेलों के बदलते तेवर को सामने रखता है पिछले दो पैरलम्पिक में देश ने लगातार अपने प्रदर्शन के ग्राफ को आगे बढ़ाया है लेकिन इस सबसे उपर बड़ी बात ये है कि यहां जीत और हार से जादा पैरा एतलीटों के उस होसले को सलाम है जो बिना रुके और बिना ठके लगातार इस छेतर में देश के प्रदर्शन के ग्राफ को आगे बढ़ा रहा है नरायन सिंग की रिपोर्ट टीडी न्यूज दिल्ली